तो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. Doctor Vegapunk भाई इसका अभी तक हम सबने चेहरा नहीं देखा है, लेकिन ये बुढ़ा मतलब बुढ़ा है कि नहीं ये बात भी नहीं पता है क्योंकि शकल नहीं देखा है, लेकिन अकॉर्डिंग टू आरामाकी ये एक बुढ़ा है क्योंकि उसने इसको ओल्ड मैन बोला था। ये बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है। one piece में बहुत सारी चीजें इसने इन्वेंट की है, प्लस काइडो का जो आर्टिफिशियल वाला डेविल फ्रूट वर्जन है जिसे मोमोनोसुके खा के ड्रैगन बन के घूम रहा है, वो भी इसी ने बनाया था। पंक हजार्ड इसका लैब हुआ करता था, इसके अलावा और भी इसके लैब्स हैं यार, और भी जगह हैं जहां पर ये अपना दिमाग यूज करता है और चीजें इन्वेंट करता रहता है। लेकिन इस बार जो इसने किया है ना, क्या ही बोलूं यार, मतलब सच में जो फुजितोरा ने कहा था कि जो एसएसजी, वैसे एसएसजी का जिसको फुल फॉर्म नहीं पता बता देता हूं, सुपर साइंस ग्रुप, इन लोगों ने वॉरलॉर्ड को टक्कर देने या कह लो उसका जगह रिप्लेस करने के लिए कुछ चीजें बना दी हैं। और सच में यार अब लग रहा है कि ये वॉरलॉर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं। साथ ही साथ जब क्रॉस गिल्ड का पोस्टर आया था तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे ना कि भाई मिहॉक के चेस्ट पे स्कार कैसे करके आया, इसका जवाब भी मेरे को मिल गया यार। देखो इसमें जो है बहुत सारे स्पॉइलर होने वाले हैं मांगा से रिलेटेड भी, जो कि 1059 से रिलेटेड, तो इस वजह से थोड़ा सावधान हो जाओ जिन्हें स्पॉइलर से फर्क पड़ता है, और वरना बिंदास होकर के देखो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा पैसाफिस्टास की। तो इन लोगों ने जो है पैसाफिस्टा को चेंज कर दिया, मतलब उसका अपग्रेडेड वर्जन लेकर के आ गए, जिसे नाम दिया गया सेराफिम। और इनकी खासियत क्या है पता है? पहली बात, इनका जो बाल है वो व्हाइट कलर का है, ब्राउन कलर का स्किन है, ब्लैक कलर के विंग्स हैं। और एक बात तो मैं बताना भूल ही गया कि ये किस डीएनए से बने। अब देखो इसकी जानकारी जो है हमें डायरेक्ट नहीं बताया गया, लेकिन ये बात जो है अब कंफर्म हो चुका है, क्योंकि मैंने कल जो है स्पॉइलर पे वीडियो बनाया था और आज जो है डिटेल वाला स्पॉइलर आया है। जब मैंने उसमें पढ़ा ना भाई, ये जो डॉक्टर वेगापंक ने जो चीजें बनाई है ना, क्या बोलूं भाई, इसने क्या किया है, तीन डीएनए का यूज किया, कुमा का डीएनए भी यूज किया है, साथ में लुनारियन का भी डीएनए यूज किया है। तभी तो यार जो बाल है वो व्हाइट कलर के हैं। और अगर हम किंग का बाल देखें, जब वो अपना चेहरे से मास्क उतारता उसके भी जो हेयर्स थे वो व्हाइट कलर के थे, साथ ही साथ उसका पंख भी था। अब कुछ लोग बोलेंगे भाई फिर अगर ऐसा है तो भाई उसके पीठ में तो फायर भी जल रहा था, फायर कहाँ है? भाई देखो डिटेल वाले स्पॉइलर जब मैं पढ़ रहा था और एक बच्चा टाइप से उसने बनाया है जिसका पीठ में आग भी जल रहा है, पंख भी है, व्हाइट कलर का हेयर भी है और ब्राउन स्किन भी है। और भाई ये बच्चा स्वॉर्ड चला रहा था और इसने स्वॉर्ड जब यूज किया ना, मिहॉक जैसे आइस के जो बड़े बड़े टीलों को नहीं काटा था मरीन फोर्ड में, वैसे ही भाई एक स्लैश में पूरा कट गया। क्या यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी हो सकता है कि डॉक्टर वेगापंक ने हॉकाई का भी डीएनए यूज किया हो? अब एक बात ये भी निकल के आता है यार, किसी का डीएनए अगर तुम यूज करते हो, मान लेते हैं कि तुमने किसी स्वॉर्ड्समैन का डीएनए यूज किया है भाई, पर मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा है कि भाई डीएनए से क्या वो बंदा स्वॉर्ड्समैन बन जाता है इतना खतरनाक? मतलब एक स्लैश में यार पूरा बर्फ का पूरा एकदम काट दे रहे हो, वैसे ही तुम मतलब काट रहे हो तो वो बहुत बड़ी बात है। मेरे को इस बात का जो समझ में नहीं आया। कोई पावर देने की बात अलग होती है, लेकिन इतना ज्यादा मतलब खतरनाक तलवार का वार ये नहीं पल्ले पड़ रहा है। अब ये तो डॉक्टर वेगापंक ही जानता है यार। साथ ही साथ यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूंगा, अगर डॉक्टर वेगापंक ने हॉकाई का डीएनए यूज किया है किसी ना किसी तरह से ले करके, क्योंकि हॉकाई से तुम यार डायरेक्ट मतलब ऐसे ले थोड़ी सकते हो उसको जबरदस्ती के, जैसे किंग को तुम पकड़ लो ऐसा थोड़ी हो सकता है। हॉकाई हॉकाई है भाई, मेरे को लगता है नहीं लिया होगा, लेकिन अगर लिया है तो किसी ना किसी चोरी तरीके से ही लिया। और अगर ये बात सच है कि ले लिया, मतलब एक बात मैं कह देना चाहूंगा कि ये हो सकता है कि बाकी के जो वॉरलॉर्ड्स हैं उनका भी डीएनए यूज किया होगा, because at the end ये लोग वॉरलॉर्ड्स को रिप्लेस करने वाले हैं। और ऐसे यार लाना बड़ा ही खतरनाक है, क्योंकि डॉक्टर वेगापंक इस टाइप के बहुत सारे बना सकता है। और मान लो यार इस टाइप के इतने स्ट्रॉन्ग टाइप के अगर वो और बनाता, मान लो दस कॉपी ही बना देता है और वो दस जाके एक जन से लड़ते हैं, फिर तो वो दस का पल्ला भारी हो जाएगा ना। साथ ही साथ जैसा कि मैंने पहले स्टार्टिंग में बोला था हॉकाई को लेकर के कि हॉकाई के चेस्ट पे स्कार कैसे आया, मेरे को पता चल गया, क्योंकि यार हो सकता है जो नेवी का जो फ्लीट हॉकाई को पकड़ने गया था उस फ्लीट में इस टाइप के एक्सपेरिमेंटल साइबॉग्स हों और ये लोग जाकर के हमला किया होगा हॉकाई पे, और हॉकाई वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड्समैन यार, उसको पकड़ना आसान थोड़ी है। लेकिन समझ सकते हो यार स्कार तो दे ही सकते हैं क्योंकि ये लोग स्ट्रॉन्ग हैं। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि क्या एसएसजी ने जो चीज बनाया है, जो डॉक्टर वेगापंक ने इन्वेंट किया है, क्या ये वॉरलॉर्ड को रिप्लेस कर सकती है? देखो मैंने पहले भी बोला, अब भी बोलता हूँ, वॉरलॉर्ड यार एक अलग ही चीज है। मतलब वॉरलॉर्ड में कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं ना जिनको तुम सरपास आसानी से नहीं कर सकते हो। हॉकाई भाई मतलब उसको सरपास करना मतलब तुम सैंक्स को सरपास कर रहे हो, और हॉकाई कितना स्ट्रॉन्ग है भाई, एक योंको लेवल कैरेक्टर है वो। फिर डोफ्लामिंगो वो एक कॉन्करर हाकी यूजर था, बोआ हैनकॉक ये भी कॉन्करर हाकी यूजर है, मतलब ये आगे जाके काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। तो इन कुछ कैरेक्टर्स को जो है सरपास कर पाना मतलब ऐसे एक से तो नहीं हो पाएगा। अगर डॉक्टर वेगापंक ऐसी पूरी आर्मी खड़ा कर दे, मतलब पूरा एकदम भाई फ्लीट टाइप पूरा दुनिया भर का बना दे, कॉपी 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 करके, तो हो सकता है। अब देखो यार मेरे को तो ये सब चीज कहना था, तुम सबका क्या मानना जरा कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना मत भूलना। क्या ये जो पैसिफिस्टास हैं जो नए वाले हैं अपग्रेडेड वाले, क्या ये लोग वॉरलॉर्ड को रिप्लेसमेंट कर सकते हैं? मेरे को नहीं लगता है, लेकिन मैं तुम सबका राय जानना चाहूंगा। अगर इनकी पूरी फ्लीट हो तो कुछ अलग बात हो सकता है, लेकिन देखते हैं, मजा आएगा। चलो यार तुम सबका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में राय दो। वीडियो पसंद आए लाइक मारो यार, चैनल पे नए आएगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। और हाँ कल बोआ हैनकॉक पे भी बात करेंगे। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।